गुड मॉर्निंग बच्चों। Hindi की पाठशाला में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे पाठ 16 माइकल फेराडे। माइकल फेराडे एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे। यह पाठ उन्हीं के जीवन पर आधारित है। तो आइए हम लोग पाठ को पढ़ते हैं। पाठ 16 माइकल फेराडे। मेहनत और लगन से सफलता मिलती है। गरीब परिवार में जन्मे माइकल फैराडे अपने इन्हीं गुणों के कारण वैज्ञानिक बन सके। सड़क पर तेज़ी से भागती हुई गाड़ियाँ तुम प्रतिदिन देखते हो। बस और ट्राम में चढ़ने का आनंद भी शायद तुमने बहुत बार लिया होगा। बिजली के पंखे और इस तरह के कई उपयोगी साधनों से तुम परिचित ही हो। कारखानों में तरह तरह की मशीनें भी तुमने देखी होंगी। क्या तुमने सोचा है कि ये सब मशीनें किस प्रकार चलती हैं? ये मशीनें बिजली के चुंबक से चलती हैं। बिजली के चुंबक की खोज माइकल फराडे नामक एक वैज्ञानिक ने की थी। फराडे की इस खोज से विश्व को अनेक उपयोगी चीज़ें मिल पाई, परंतु बाल्यकाल में उसे कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। उसका जन्म एक गरीब लोहार के घर हुआ था। लोहार किसे कहते हैं? जो लोहे का काम करता हो, ठीक है? माइकल छह साल की आयु से पाठशाला जाने लगा था, पर उसके पास किताबें नहीं थी, इसलिए उसे बहुत परेशानी होती थी, लेकिन वह घबराया नहीं, मन लगाकर पढ़ता रहा और साथ ही अपने पिता के काम में हाथ बटाता रहा। नेक्स्ट पेज इस प्रकार सात साल बीत गए। अब माइकल तेरह वर्ष का हो गया था, परंतु गरीबी के कारण उसके पिता ने उसका स्कूल जाना बंद करवा दिया। बेचारा माइकल मन मार कर रह गया। पिता की आज्ञा के अनुसार उसने घरों में अखबार बांटना आरंभ किया। कुछ दिनों बाद उसे एक जिल्द बनाने वाले के यहाँ नौकरी मिल गई। जिल्द बनाने वाला किताबों में जो हम लोग कवर लगाते हैं उसे जिल्द कहते हैं, ठीक है? इस बहाने उसे किताबें पढ़ने का अवसर भी प्राप्त होता रहा।
फैराडे परिश्रमी बालक था, वह अच्छी जिल्दें बांधता था, इसलिए उसका मालिक उससे खुश था। यदि दुकान पर बिजली से संबंधित कोई भी किताब आती तो फैराडे उसे अवश्य पढ़ता। एक दिन एक बूढ़े आदमी ने उसे ऐसी ही एक किताब में मगन देखा। वह वृद्ध व्यक्ति स्वयं एक वैज्ञानिक था। उसने छोटे बालक को ऐसी कठिन किताब पढ़ते देखकर वह चकित रह गया। उसने पूछा, तुम कहाँ रह, तुम कहाँ पढ़ते हो? मैं कहीं नहीं पढ़ता, मैं ये जिल्दें बांधता हूँ, माइकल ने उत्तर दिया। मुझे बिजली से संबंधित किताबें अच्छी लगती हैं। जानकारी बढ़ाने के लिए मैं यह किताब पढ़ रहा हूँ। वह वृद्ध व्यक्ति माइकल के उत्तर से खुश हुआ। उसने सलाह दी, यदि तुम बिजली के बारे में जानकारी बढ़ाना चाहते हो तो सर हम्फ्रे डेवी के भाषण सुना करो। माइकल तुरंत भाषण की जगह पर जा पहुँचा। वहाँ जाकर उसने देखा कि भाषण सुनने के लिए टिकट खरीदना ज़रूरी था। मालिक से पैसे लेकर उसने टिकट खरीदा और भाषण सुनने लगा। लौटने पर मालिक ने पैसे काट लिए। शाम को कम पैसे लेकर घर पहुँचने पर पिताजी क्रोधित हुए और बोले, इस प्रकार पैसे बर्बाद मत किया करो। अगले दिन माइकल को दुखी देख उसके मालिक को उस पर दया आ गई। उसने कहा, तुम्हारे टिकट के पैसे मैं दे दिया करूँगा, तुम्हारी मजबूरी से नहीं तो तुम्हारी मजदूरी से नहीं काटूँगा। माइकल की कामना पूरी हुई। वह डेवी साहब के भाषण सुनता, उनको लिखता और उन पर चित्र बनाता। कुछ दिन पश्चात वह उनसे मिला। सर हम्फ्रे डेवी को वह होनहार बालक बहुत पसंद आया। उन्होंने माइकल को अपना शिष्य बना लिया। माइकल उनके साथ रहने लगा और उनसे शिक्षा प्राप्त करने लगा। इस प्रकार अनेक मुश्किलों का सामना करके वह एक महान वैज्ञानिक बन पाया। बच्चों, यह कहानी थी महान वैज्ञानिक माइकल फैराडे की। ठीक है, इसके बाद हम लोग, आप लोग इस पाठ को पढ़िएगा और हम लोग प्रश्न उत्तर के बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले आप लोग कॉपी में शब्दार्थ लिखिएगा और उसे याद ज़रूर कीजिएगा। फिर मुहावरे है हाथ बटाना, सहायता करना, मन मारकर रह जाना, अपनी इच्छाएँ दबा लेना, इनको आप याद कर लीजिएगा।
आइए हम लोग शब्दार्थ देखते हैं। शब्दार्थ उपयोगी काम में आने वाला, खोज, तलाश या शोध, बाल्यकाल, बचपन, कठिनाइयों, मुश्किलों, लोहार, लोहे का सामान बनाने वाला, परेशानी, मुश्किल, संबंधित बारे में या जुड़ा हुआ। बच्चों, मैं बार बार आप लोगों को एक सलाह देती हूँ कि जब शब्दार्थ पूछा जाए और उसमें एक ही कहा जाए लिखने के लिए तो एक ही आप शब्दार्थ एक ही लिखिएगा। जैसे यहाँ दो है तो आप दो नहीं लिखिए, केवल एक ही लिखिएगा, ठीक है? मग्न, डूबा हुआ या लीन। लीन मतलब किसी काम में लीन हो जाना, ठीक है? मग्न हो जाना। वृद्ध, बूढ़ा, क्रोधित, गुस्सा, कामना, इच्छा या चाह, पश्चात, बाद। तो यह है शब्दार्थ। आइए अब हम लोग प्रश्न उत्तर के बारे में देखते हैं। प्रश्न उत्तर मौखिक बहुत ही आसान है और एक एक लाइन का उत्तर है इसका। तो इसे हम लोग अभी चर्चा करते हैं, आप लोग सुनिए। माइकल फराडे कौन थे? माइकल फराडे एक महान वैज्ञानिक थे। माइकल का स्कूल जाना क्यों बंद हो गया? गरीबी के कारण माइकल का स्कूल जाना बंद हो गया। फराडे को कहाँ नौकरी मिली और उसने वहाँ क्या लाभ उठाया? फराडे को कहाँ नौकरी मिली थी माइकल फराडे को? एक जिल्द बनाने वाले के यहाँ नौकरी मिली थी, जहाँ वो बिजली से संबंधित किताबों को पढ़ते थे। ठीक है? माइकल किसके भाषण सुनने जाता था? माइकल सर हम्फ्री डेवी का भाषण सुनने जाता था। माइकल फराडे ने किस चीज़ की खोज की? माइकल फराडे ने बिजली के चुंबक की खोज की। तो देखा, बहुत ही आसान है इसे आप लोग अपनी कॉपी में लिखिएगा। वैसे मैं असाइनमेंट में प्रश्नोत्तर लिखकर ही भेजूँगी मैं आप लोगों को। फिर देखिए, प्रश्न उत्तर लिखिए। माइकल फराडे को अपने बाल्यकाल में किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? तो उन्होंने बचपन में क्या क्या कठिनाई का कठिनाइयों का सामना किया था? आइए हम लोग देखते हैं। माइकल फराडे जो थे वो बहुत गरीब थे। उसने छह साल की उम्र में पढ़ाई आरंभ की, परंतु उनके पास किताबें नहीं थी। वह पढ़ने के साथ साथ अपने पिता के काम में हाथ भी बढ़ाते थे। फिर भी उन्होंने मेहनत करना नहीं छोड़ा था। इस तरह से वो अपने मेहनत परिश्रम से ही आगे बढ़े थे, ठीक है? मैं प्रश्न उत्तर लिख कर भेजूँगी, मैं बार बार ये आपसे कह रही हूँ। अभी हम लोग सिर्फ़ इस पर चर्चा कर लेते हैं। नंबर ख है, किन बातों से पता चलता है कि माइकल बिजली के विषय में रुचि रखता था? जब मा, माइकल जिल्द बनाने वाले के पास काम कर रहा था तो वो बिजली से संबंधित जितनी भी किताबें आती थी वो उन सबको पढ़ता था। इससे पता चलता है कि माइकल को बिजली के विषय में रुचि थी।
माइकल की इच्छा किस प्रकार पूरी हुई? माइकल जब उसके मा, माइकल के मालिक ने जब उसे हम्फ्री डेवी के भाषण सुनने के लिए टिकट के पैसे देने का वादा किया, तब माइकल की इच्छा पूरी हुई। माइकल फराडे में क्या क्या गुण थे जिनके कारण वे एक महान वैज्ञानिक थे? माइकल फराडे बहुत ही परिश्रमी और मेहनती थे। उन्होंने लगन और परिश्रम से ही अपना लक्ष्य प्राप्त किया था। मुश्किलों का सामना उन्होंने डट कर किया, उनसे हार नहीं माना। इस प्रकार वे एक महान वैज्ञानिक बने। अब है पाठ अंग। पाठ का यह अंश पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो यहाँ ये पैराग्राफ है, इसको पढ़ना है और हमें इसका प्रश्न उत्तर लिखना है। वह डेवी साहब के भाषण सुनता, उनको लिखता और उन पर चित्र बनाता। कुछ दिन पश्चात वह उनसे मिला। सर हम्फ्रे डेवी को यह होनहार बालक बहुत पसंद आया। उन्होंने माइकल को अपना शिष्य बना लिया। माइकल डेवी साहब के भाषण सुनकर क्या करता था? तो माइकल डेवी साहब के भाषण सुनको, सुनकर उनको लिखता और उन पर चित्र बनाता था। माइकल किनसे मिला? माइकल सर हम्फ्रे डेवी से मिला। सर हम्फ्री डेवी ने माइकल को अपना शिष्य क्यों बना लिया? सर हम्फ्री डेवी को यह होनहार बालक बहुत पसंद आया, इसलिए उसे अपना शिष्य बना लिए। ठीक है, पाठ से दो संज्ञा और सर्वनाम शब्द लिखना है। तो ये पाठांश जो है, इससे दो संज्ञा। तो जो नाम है, हम लोग उसे लिख लेते हैं, जैसे डेवी साहब, ठीक है, हम्फ्री डेवी साहब लिखिए और माइकल। तो ये दो संज्ञा शब्द हो गया और सर्वनाम उनको, वह, ये दो संज्ञा शब्द हो, सर्वनाम शब्द हो गया। तो इस तरह से इसे आपको कॉपी में लिखने की ज़रूरत नहीं है। कॉपी में सिर्फ़ आप लोग प्रश्नोत्तर लिखित प्रश्नोत्तर लिखित और मौखिक दोनों ही लिखिएगा। फिर नंबर टू में देखिए, ये है वाक्य को पूरे करो। हम लोग इसे भी अपने पुस्तक में ही करेंगे। देखिए, यहाँ पर शब्द दिया ही गया है, केवल हम लोगों को पुस्तक में लिख लेना है। नंबर क है, मशीनें बिजली के चुंबक से चलती है। नंबर ख, फैराडे परिश्रमी बालक था। नंबर ग, माइकल को बिजली से संबंधित किताबें पढ़ना अच्छा लगता था। नंबर घ, सर हम्फ्रे डेवी को वह बालक बहुत पसंद आया। नंबर अंग, अनेक मुश्किलों का सामना करके वह महान वैज्ञानिक बन गया। ठीक है तो इस तरह से आप इसे पढ़कर अपने पुस्तक में कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट पेज देखते हैं क्या है। नेक्स्ट पेज में है भाषा से।
भाषा से को भी आप इसे जो है इसे पुस्तक में ही कर लीजिएगा। मैं यहाँ लिख देती हूँ पुस्तक पुस्तक, ठीक है। तो क्या है, यहाँ है मिलते जुलते जो रेखांकित शब्द है उसका दूसरा एक अर्थ लिखना है, यानी एक तरह से कहिए तो समान अर्थ वाले शब्द। तो मैं हर रोज मंदिर जाती हूँ, हर रोज का क्या है, प्रतिदिन। बिजली का बल्ब एक बहुत ही फायदेमंद चीज है, तो फायदेमंद का क्या होगा, उपयोगी। जो अंडरलाइन किया हुआ है उसी का हम लोग को दूसरा मीनिंग लिखना है। फेराडे ने संसार को अनेक उपयोगी चीजें दी, तो यहाँ संसार का क्या होगा, विश्व। फिर रमेश को कक्षा में प्रथम रमेश को कक्षा में प्रथम आया जानकर सभी बच्चे हैरान रह गए। हैरान का क्या होगा, चकित। फिर अंगा है, एकलव्य गुरु द्रोण का चेला बनना चाहता था। चेला का मतलब क्या है, शिष्य। नंबर छ, पेड़ की घनी छाया में बैठकर बहुत सुख मिलता है। सुख का क्या होगा, आनंद, ठीक है। फिर नंबर छह, मैं रोज समाचार पत्र पढ़ती हूँ। समाचार पत्र का क्या होगा, अखबार। तो इस तरह से यहाँ पर हमें लिख लेना है पुस्तक में ही, ठीक है, इसे कॉपी में लिखने की जरूरत नहीं है। फिर नंबर टू में देखिए, यहाँ टिक करना है। क्या टिक करना है, हमें कौन से गुणों को ग्रहण करना चाहिए, यानी अच्छे गुण कौन कौन से हैं। क्रोध नहीं, परिश्रम हाँ, तो यहाँ टिक करेंगे। आलस्य नहीं, फिर दृढ़ संकल्प हाँ, दृढ़ संकल्प को टिक कीजिए, फिर लगन को टिक कीजिए और लालच नहीं। इसके बाद है नंबर थ्री में सही स्थान पर अनुस्वार या अनुनासिक बिंदु चंद्र बिंदु लगाकर लिखना है। जैसे परत परतु लिखा, यहाँ पर कहाँ लगाएंगे हम लोग बिंदु, र के ऊपर, परंतु। उसी तरह आंख, आंख चंद्र बिंदु लगाएंगे यहाँ पे। फिर यहाँ, यहाँ पर चंद्र बिंदु लगेगा और आनंद का यहाँ पर बिंदु लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया आपका। तो बच्चों यह थी पाठ सोलह, आप लोग इसे पढ़िएगा और इसका प्रश्न उत्तर अपनी कॉपी में लिखिएगा, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।